नमस्कार विद्यार्थियों, श्रीमती मोहरी देवी Taparia Kanya Mahavidyalaya जसवंतगढ़ के यूट्यूब चैनल पर एक बार पुनः आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। मैं प्रवक्ता चन्द्र प्रकाश गुर्जर। आज की क्लास हमारी बी ए प्रथम वर्ष के छात्रों हेतु इतिहास विषय की होगी। इतिहास विषय के दौरान जो निरंतर हम मौर्य साम्राज्य के बारे में पढ़ रहे हैं, आज मौर्य वंश के संस्थापक शासक चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में, हम उसकी अन्य विजयों के बारे में और उसके धर्म के बारे में और उसके पश्चात उसका मूल्यांकन करेंगे। उसके पश्चात हम जो आगे जो बात की जाए चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र बिंदुसार के बारे में पढ़ेंगे, जो मौर्य वंश का अगला शासक होगा। तो हमने पीछे की कहानी में देखा किस तरीके से मौर्य वंश की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जो चाणक्य की सहायता से की जाती है, किस तरीके से इनमें मैत्री संबंध स्थापित होते हैं। मैत्री संबंध स्थापित होने के पश्चात इन्होंने जो नंद वंश को मगध क्षेत्र से उखाड़ कर फेंक दिया और मगध क्षेत्र पर इनके द्वारा जो अधिकार कर लिया जाता है और मौर्य वंश की स्थापना कर दी जाती है। पश्चिमोत्तर क्षेत्र की बात की जाए, सिंध पंजाब की विजय के बारे में हमने पढ़ा और मगध की विजय के बारे में पढ़ा और उसके पश्चात आज हम उसके अलावा जो अतिरिक्त अन्य क्षेत्रों में भी कहा जाता है चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जो विजय की गई थी। ये तो स्पष्ट बात है कि मगध साम्राज्य पर अधिकार किसके द्वारा, चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा ही करके मौर्य साम्राज्य की नींव डाली जाती है। उसके अलावा पश्चिमोत्तर क्षेत्र की जिस तरीके से विवाद था, यानी पंजाब सिंध में पहले अधिकार किया या मगध पर पहले अधिकार किया, तो उसके बारे में हमने पढ़ लिया। उसके पश्चात अब बात करते हैं अन्य क्षेत्रों में भी कहा जाता है कश्मीर पर भी विजय संभवतः इसके द्वारा की गई थी, दक्षिण भारत तक इसका साम्राज्य फैला हुआ था और बंगाल में भी इसके जो साहित्यिक स्रोतों से हमें ये पता चलता है कि अन्य क्षेत्रों पर भी चंद्रगुप्त मौर्य का अधिकार था। नेपाल के क्षेत्र की अगर बात की जाए तो नेपाल के क्षेत्र पर भी चंद्रगुप्त मौर्य का अधिकार था। ऐसे हमें साहित्यिक प्रमाण मिलते हैं और बाकी जो अभिलेख वगैरह हमें मिलते हैं उनसे उनके माध्यम से ये पता लगाया जाता है, उनके आधार पर अनुमान लगाया जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा इनके अतिरिक्त यानी कि पंजाब सिंध को और मगध को छोड़कर उसके अलावा जो अन्य क्षेत्रों की भी जो विजय उसके द्वारा की जाती है। तो जिस तरीके से इतना बड़ा मौर्य साम्राज्य था तो उसके अलावा ये लगाया जाता है अनुमान, क्योंकि बिंदुसार के द्वारा तो अपने पिता के साम्राज्य को सिर्फ संरक्षित रखा था, जितना था उसे उतना ही बचा कर रखा था। उसके अलावा अशोक के द्वारा जो कहते हैं कि साम्राज्य विस्तार किया गया था और हालांकि अशोक की जो कलिंग विजय उसका जो विशेष उल्लेख हमें प्राप्त होता है। तो उसके अलावा जो अतिरिक्त मौर्य साम्राज्य की विजय थी, मौर्य साम्राज्य के जो क्षेत्र थे उन क्षेत्रों पर किसके द्वारा जो विजय हासिल की गई और अधिकार किया गया। तो मूलतः बात करते हैं चंद्रगुप्त मौर्य की आज अन्य विजयों के बारे में। जैसे यूनानी लेखकों के बारे में हमने बात की, जैसा कि हमें देखा कि प्लूटार्क और जस्टिस ने इनके द्वारा उल्लेख किया जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य क्या संपूर्ण भारत का शासक था। जैसे प्लूटार्क ने भी ये बात कही थी कि चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जो छः लाख सेना लेकर उसने संपूर्ण भारत को रौंद दिया था। इससे स्पष्ट होता है कि चंद्रगुप्त मौर्य का भारत के काफ़ी बड़े भूभाग पर क्या था, अधिकार था। अगर बात की जाए तो अब इससे अनुमान ये लगा जाता है कि जैसे यूनानी जो बात की जाए, यूनानी इतिहासकारों के द्वारा और यूनानी यात्रियों के द्वारा ये उल्लेख किया गया कि संपूर्ण जो बात की जाए भारत के बहुत बड़े भूभाग पे जो किसका अधिकार था, मौर्य साम्राज्य का अधिकार था। अब उसके अलावा जो बात करते हैं हम महावंश टीका की, महावंश टीका जो बौद्ध धर्म का ग्रंथ है उसमें भी उल्लेख मिलता है जो इसको जम्बूद्वीप का शासक बताया जाए। जम्बूद्वीप की पहचान किससे की जाती है, पुराणों में ये जम्बूद्वीप का उल्लेख हमें देखने को मिलता है। भारत का जो भौगोलिक क्षेत्र उसके आसपास का क्षेत्र, जो एशियाई जो महाद्वीप का क्षेत्र है उसमें जो जिसमें श्रीलंका भी साथ में आता है, तो इसमें क्या की जाए, इसकी पहचान जो जम्बूद्वीप से की जाती है, जो सकल जम्बूद्वीप का शासक किसे बताया जाता है, चंद्रगुप्त मौर्य का। तो इसका मतलब चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा अन्य क्षेत्रों पर भी क्या की विजय हासिल की जाती है। ये बातें हमें जो साहित्यिक स्रोतों के आधार पर इतिहासकारों के द्वारा अनुमान लगाया गया। हालांकि इतिहासकारों और विद्वानों में हमें मतभेद भी देखने को मिलता है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने जो अमुक क्षेत्र पर विजय की थी या नहीं की थी, लेकिन कुछ साहित्यिक स्रोतों के आधार पर जो अनुमान लगाया जाता है और उसी के आधार पर कहा जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जो अन्य क्षेत्रों में भी क्या की जाती है, विजय हासिल की जाती है। तो महावंश टीका की अगर बात की जाए तो उसमें उल्लेख मिलता है सकल जम्बूद्वीप का शासक बताया जाता है। अब जैसा कि हमने देखा चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य साम्राज्य की अगर बात की जाए तो हिंदू कुश पर्वतमाला जो अफगानिस्तान में से वहाँ तक जो मौर्य साम्राज्य की सीमा रहती है और ये एक वैज्ञानिक सीमा जो पहली बार जो किसी मौर्य शासक के द्वारा प्राप्त की जाती है, जिसे ब्रिटिश सरकार भी प्राप्त करने में क्या रहती है, असफल रहती है। तो ये बात की जाए तो उत्तर दिशा में जो बात की हिंदू कुश पर्वत से लेकर दक्षिण दिशा में अगर बात की जाए तो मैसूर, मैसूर उत्तरी मैसूर का क्षेत्र जो मैसूर कहाँ स्थित है, कर्नाटक जो राज्य में स्थित है, तो वहाँ तक जो मौर्य साम्राज्य फैला हुआ था। उसके अलावा जो बात की जाए पूर्व में तुम देखोगे मगध से लेकर पश्चिम में सौराष्ट्र जो गुजरात का क्षेत्र, वहाँ तक इतना बड़े क्षेत्र में, इतने बड़े भूभाग में जो मौर्य साम्राज्य फैला हुआ था। तो अब इसका मतलब ये है तो बाकी अन्य क्षेत्रों की विजय भी मौर्य शासकों के द्वारा की गई थी। और अगर बात की जाए बिंदुसार के समय भी इतना बड़ा था, तो इसका मतलब बिंदुसार ने तो कोई जीत जो बात की जाए किसी तरह की विजय नहीं की थी। उसके अलावा जो ये यही अनुमान लगाया जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा ही जो अन्य क्षेत्रों में जो बात की जाए अन्य क्षेत्रों की विजय उसके द्वारा की जाती है। जिस तरीके से महावंश टीका में हमें देखने को मिलता है कि उसके द्वारा सकल जम्बूद्वीप का शासक बताया, इसका मतलब भारत के बहुत बड़े भौगोलिक क्षेत्र पर किसका अधिकार था, चंद्रगुप्त मौर्य का। अब जूनागढ़ अभिलेख की बात की जाए, जूनागढ़ अभिलेख जो रुद्र दामन एक शक क्षत्रप था, क्षत्रप जिसे कहते हैं सूबेदार है, शक क्षत्रप शासक था, उसके द्वारा जो जूनागढ़ अभिलेख जो गिरनार में स्थित है, गिरनार कहाँ पे स्थित है, गुजरात। ये जो गिरनार में हमें एक अभिलेख प्राप्त होता है, इस अभिलेख में जो हमें उल्लेख मिलता है, इस अभिलेख में उल्लेख मिलता है कि चंद्रगुप्त मौर्य का एक गवर्नर था, यानी सूबेदार, जिसके द्वारा जो इस प्रांत में अधिकार किया जाता था, यानी शासन किया जाता था इस प्रांत में, उसका नाम था पुष्यगुप्त। अब पुष्यगुप्त के द्वारा क्या उस क्षेत्र में एक सुदर्शन झील का निर्माण करवाया जाता है, जो सिंचाई हेतु उसके द्वारा झील का और पीने के पानी के प्रबंध हेतु एक झील का निर्माण करवाया जाता है, वो चंद्रगुप्त मौर्य के गवर्नर के द्वारा करवाया जाता है। इससे तुम अंदाज लगाओगे, क्या अनुमान लगाओगे कि उस क्षेत्र पे भी किसका अधिकार था, चंद्रगुप्त मौर्य का अधिकार था, तभी तो उसका गवर्नर वहां शासन कर रहा था। यानी कि जो जूनागढ़ गुजरात क्षेत्र, सौराष्ट्र क्षेत्र की हम बात कर रहे हैं, गुजरात में स्थित है, उस क्षेत्र तक यानी वहां तक किसका साम्राज्य था, चंद्रगुप्त मौर्य का साम्राज्य था, और वहां पे जो उसका गवर्नर शासन करता था। तो इसका मतलब उस क्षेत्र की विजय भी इसके द्वारा की जाती है। और कुछ विद्वानों के द्वारा ये भी कहा जाता है जो कश्मीर विजय भी किसके द्वारा, चंद्रगुप्त। हालांकि जो राजतरंगिणी है, कल्याण की राजतरंगिणी, उसमें कहा जाता है कश्मीर विजय का श्रेय किसे, अशोक को दिया जाता है। लेकिन कुछ विद्वानों का मत है, कुछ इतिहासकारों का मानना है कि कश्मीर विजय चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा की जाती है। इसके पीछे उन्होंने कहा कि एक प्रवर्तक शासक था कश्मीर का और उसका पुत्र मलय केतु था। चाणक्य के द्वारा जो बात की जाए, चाणक्य के द्वारा जो कूटनीति से उस शासक को हटा दिया गया, उसके पुत्र को हटा दिया गया और उस क्षेत्र पर किसके द्वारा, जो चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा अधिकार कर लिया गया। और वहीं उस क्षेत्र में जो कश्मीर प्रवर्तक क्षेत्र में अगर बात की जाए, प्रवर्तक राजा और उसका पुत्र मलयकेतु को हटाकर जो चाणक्य के द्वारा क्या किया जाता है, जो चंद्रगुप्त मौर्य का शासन वहाँ स्थापित कर दिया। इससे अंदाज लगाया जाता है, अनुमान कई इतिहासकारों के द्वारा कहा गया है कि ये विजय भी उसके द्वारा हासिल की जाती है, यानी कश्मीर विजय भी चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा की जाती है, ये बात कही जाए। उसके अलावा जो नेपाल का क्षेत्र, नेपाल के क्षेत्र में कहा जाता है, नेपाल का काफ़ी क्षेत्र जो चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जीता ये कहा जाता है। हालांकि अशोक और बिंदुसार के समय नेपाल की तरफ किसी तरह का सैन्य अभियान नहीं होता, न कोई जो उनके द्वारा नेपाल क्षेत्र विजय। हालांकि नेपाल का क्षेत्र जो मौर्य साम्राज्य का अंश बताया गया, तो इसमें ये विद्वानों इतिहासकारों के द्वारा कहा गया संभवतः नेपाल की विजय किसके द्वारा की जाती है, चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा की जाती है। तो नेपाल क्षेत्र भी इसके द्वारा जीता गया है, ये इतिहासकारों के द्वारा अनुमान है। प्लूटार्क ने तो कही रखा था कि छह लाख सेना को लेकर इसने संपूर्ण भारत को रौंद दिया था। इसका मतलब भारत के भौगोलिक क्षेत्र पर जो किसका, चंद्रगुप्त मौर्य का अधिकार था और उसके द्वारा ही जो विजय की गई थी। उसके अलावा जो महास्थान अभिलेख हमें मिलता है एक, उस अभिलेख में जिक्र मिलता है। ये अभिलेख हमें जो बंगाल से प्राप्त होता है, इसके आधार पर जो इतिहासकारों और विद्वानों के द्वारा अनुमान लगाया कि संभवतः बंगाल क्षेत्र पर भी किसका अधिकार था, चंद्रगुप्त मौर्य का अधिकार था, यानी कि उस क्षेत्र के उस क्षेत्र को भी इसके द्वारा जीता जाता है। ये महास्थान अभिलेख के आधार पर कहा जाता है। और उसके अलावा जो बात की जाए, मुद्रा राक्षस में हमें उल्लेख मिलता है। मुद्रा राक्षस मुद्रा राक्षस जो नाटक है, जो बात की जाए विशाख दत्त द्वारा रचित है, जिसके बारे में हमने पीछे भी जिक्र किया था। मौर्य वंश की जानकारी हमें इससे प्राप्त होती है। उसी नाटक में ये जिक्र मिलता है कि मैसूर मैसूर का क्षेत्र बात की जाए, यानी कि उत्तरी मैसूर का क्षेत्र भी मौर्य साम्राज्य का अंग था, यानी कि जो वर्तमान कर्नाटक में स्थित क्षेत्र वो भी जो मौर्य साम्राज्य का अंग था। संभवतः यही अंदाज लगाया जाता है कि ये जो है ये क्षेत्र किसके द्वारा विजित किया जाता है, चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा। दक्षिण भारत की विजय भी चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा की जाती है। इसके आधार पे जो ये बात कही जाती है मुद्रा राक्षस के आधार पे, तो ये इन क्षेत्रों में बात बात की जाए जो सिंध, पंजाब और मगध के अलावा चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जो नेपाल का क्षेत्र है, कश्मीर का क्षेत्र है, अवंती का क्षेत्र भी इसके द्वारा जीता जाता है। अवंती की बात की जाए, वैसे तो अवंती क्या नंदों के अधीन था, अगर बात की जाए मगध साम्राज्य के अधीन था, तो अवंती पे भी विजय इसके द्वारा की जाए। सौराष्ट्र दक्षिण भारत में भी हमें साक्ष्य मिलते हैं, उसके अलावा कश्मीर विजय के भी प्रमाण मिलते, बंगाल विजय के भी हमें प्रमाण मिलते। तो चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जो बहुत बड़े भौगोलिक क्षेत्र पर जो बात की जाए शासन किया गया और मौर्य साम्राज्य का काफ़ी विस्तार उनके द्वारा किया जाता है। तो ये चंद्रगुप्त मौर्य की अन्य विजय थी। उसके अलावा आज हम सब बात करेंगे चंद्रगुप्त मौर्य के धर्म के बारे में। तो चंद्रगुप्त मौर्य के धर्म के बारे में अगर हम बात की जाए साधारणतः, तो चंद्रगुप्त में एक तो तुम देखोगे चाणक्य इसका था जो वैदिक धर्म को मानता यानी कि ब्राह्मण था। तुम देखोगे तो शुरुआती तौर में संभव तो यही हुआ है कि चंद्रगुप्त मौर्य जैसा कि इसकी जाति को लेकर भी विवाद था, कईयों के द्वारा तो इसे शूद्र बताया गया, कईयों के द्वारा इसे क्षत्रिय बताया था। उस तरीके से ये बात तो निश्चित है कि चाणक्य ने अगर इसे सिंहासन पर बिठाया तो उस वक्त चाणक्य के द्वारा जो ये बात जो ब्राह्मण धर्म का पर जो व्यक्ति था अगर बात की जाए और वैदिक धर्म का समर्थक था चाणक्य, तो उसके द्वारा जब बैठाया गया था सिंहासन पर संभवतः चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा भी उस समय तक जो वैदिक धर्म को माना जाता था, वैदिक धर्म का ही अनुयायी वो रहा है, ब्राह्मण धर्म का समर्थक वो रहा है। लेकिन जैसा कि हमें उल्लेख देखने को मिलता है अगर बाकी के जो साहित्यिक स्रोतों में चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा अंतिम वर्षों में क्या किया जाता है, जैन धर्म को स्वीकार कर लिया जाता है। हालांकि अलग अलग धर्म जो ग्रंथों के द्वारा, बौद्ध धर्म के द्वारा भी ये उल्लेख जो पर दावा किया जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जो बौद्ध धर्म स्वीकार किया गया था, लेकिन जो मूलतः जो साहित्यिक स्रोत हमें मिलते हैं उनसे ये बात स्पष्ट हो जाती है कि चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जो अंतिम समय में क्या कर लिया जाता है, जैन धर्म स्वीकार कर लिया जाता है। हालांकि बौद्ध धर्म में सुधार हेतु कार्य भी इसके द्वारा किए जाते हैं। किसके द्वारा? चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा। संभवतः असामाजिक तत्व बौद्ध धर्म में आ गए तो उनको नियंत्रित करने का प्रयास उस समय किया गया था। और अंतिम समय में जो भद्रबाहु भद्रबाहु जैन गुरु था, उसके साथ जो इनके द्वारा चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जो अपने पुत्र बिंदुसार के पक्ष में सिंहासन को त्यागते हुए ये चले जाते हैं, श्रवण बेलगोला कर्नाटक चले जाते हैं। ये बात भी तुम देख लो, उससे जोड़ सकते हो, यानी कि दक्षिण भारत में इनका अधिकार था, तभी तो ये जो अपना अंतिम समय कहाँ व्यतीत करते हैं, दक्षिण भारत में जो कर्नाटक में जाकर श्रवण बेलगोला है वहाँ पे जो चंद्रगिरी पर्वत पे ये अपने अंतिम समय व्यतीत करते हैं, जो राज सिंहासन को छोड़कर। उसके अलावा बात की जाए तो इनके द्वारा जो अपने प्राण संलेखना विधि जो बात की जाए, संलेखना जैन धर्म में जो विधि होती है, जो भूखे प्यासे रहकर जो अपने प्राण त्याग दिए जाते हैं, उस संलेखना विधि के द्वारा जिसे संथारा भी कहा जाता है, तुम देखोगे जैन धर्म में जो संथारा होता है, संथारा विधि के द्वारा इनके द्वारा अपने प्राण त्याग दिए जाते हैं। हालांकि बात की जाए धर्म के मामले में ये सहिष्णु रहते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जो सभी धर्मों का क्या किया जाता है, सम्मान किया जाता है, चाहे जैन धर्म हो, बौद्ध धर्म हो, या फिर अगर बात की जाए तो ये तुम्हारे ब्राह्मण वैदिक धर्म हो, इन धर्मों का सम्मान उसके द्वारा किया जाता है। और उसके अलावा जो इसके मूल्यांकन की बात की जाए तो मूल्यांकन तो तुम स्वतः ही कर सकते हो। तुम देखते हो किस तरीके से इसके द्वारा जो विशाल साम्राज्य की नींव रखी जाती है और आगे जो इसके उत्तराधिकारियों तो उत्तराधिकारियों के द्वारा कई समय तक शासन किया जाता है और उनमें से एक जो अशोक जैसा महान सम्राट भी होता है।
चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जो साधारण स्थिति से उठकर जिसके द्वारा चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य ने इनकी दोस्ती ने जो एक नंद वंश को उखाड़ कर फेंक दिया, जो जिससे जनता भी घृणा करने लगी थी। और यूरोपीय शासन से बात की जाए तो विदेशी शासन से भी जो भारतीय जनता को इनके द्वारा मुक्त किया करवाया जाता है। तो ये वाकई में एक चमत्कारी व्यक्तित्व वाला व्यक्ति था चंद्रगुप्त मौर्य की अगर बात की जाए तो उसके द्वारा जो इतने बड़े साम्राज्य की स्थापना कर दी जाती है। दृढ़ इच्छा शक्ति वाला व्यक्ति था और उसके द्वारा जो भारत के कई जो क्षेत्रों को जीतकर जो एकता के सूत्र में बांधा जाता है भारत को, ये पहली दफ़ा था कि वो एक, जैसा कि हमने पढ़ा कि ये पहला सम्राट माना जाता है, ऐतिहासिक शासक माना जाता है, जिसके समय से हमें विधिवत है जो जो बात की जाए समय की समय की जानकारी होती है। और उसके अलावा जो संपूर्ण भारत को इसके द्वारा जो एकता के सूत्र में बांध दिया जाता है और विशाल साम्राज्य की स्थापना उसके द्वारा की जाती है। तो विद्यार्थियों, आज की क्लास में हमने चंद्रगुप्त मौर्य के जो अन्य विजयों के अभियानों के बारे में जाना है, अन्य क्षेत्रों की विजय जो बात की जाए भारतीय भौगोलिक क्षेत्र में जो उसके अलावा सिंध, पंजाब और मगध को छोड़कर कौन कौन से क्षेत्रों की विजय उसके द्वारा की जाती है। और उसके अलावा बात की जाए तो हमने उसके साम्राज्य विस्तार के बारे में जो जिक्र किया, उत्तरी भारत में जो हिंदुकुश पर्वत से लेकर उसका विशाल साम्राज्य दक्षिण भारत में जो मैसूर तक जो उत्तरी कर्नाटक तक स्थित था। उसके अलावा जो बात की जाए पूर्व में मगध से लेकर पश्चिम में सौराष्ट्र तक जो हमें उसका विशाल साम्राज्य देखना पड़ देखने के जो प्रमाण मिलते हैं। उसके अलावा जो कई साहित्यिक स्रोतों से और अभिलेखों से हमें जानकारी मिलती है कि उसके द्वारा कई क्षेत्रों पर विजय हासिल की जाती है, चाहे कश्मीर का क्षेत्र हो, नेपाल का क्षेत्र हो, चाहे बंगाल का क्षेत्र हो, चाहे दक्षिण भारत का क्षेत्र हो, चाहे महाराष्ट्र का सॉरी सौराष्ट्र गुजरात का क्षेत्र हो, तो उन क्षेत्रों पर भी चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा विजय हासिल की जाती है। और उसके धर्म का भी हमने जिक्र किया, जैसे कि अंतिम समय में चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा क्या किया जाता है, जो जैन धर्म को स्वीकार कर लिया जाता है और ये दक्षिण भारत जो सिंहासन को त्याग कर चले जाते हैं, अपने पुत्र के पक्ष में इनके द्वारा जो सिंहासन त्याग दिया जाता है। उसके पश्चात अंतिम समय जो कर्नाटक में व्यतीत किया जाता है, श्रवण बेलगोला क्षेत्र में जो बात की चंद्रगिरी पर्वत पे जो अंतिम समय में जो संलेखना पद्धति के द्वारा जो इनके द्वारा अपने प्राण त्याग दिए जाते हैं। और अगर मूल्यांकन की बात की जाए तो भारत को सबसे पहले जो एकता के सूत्र में बांधने वाला शासक है जो अगर बात की जाए चंद्रगुप्त मौर्य हमें देखने को मिलता है, जिसके द्वारा अखंड भारत की स्थापना की जाती है। ये इसकी उपलब्धियाँ रहती है। बोलिए, यहाँ तक किसी तरह की समस्या हो, शंका हो तो आप निसंकोच पूछ सकते हो, और किसी तरह के सुझाव और राय हो तो आपके सुझाव और राय आमंत्रित है। तो आज की क्लास के लिए बस इतना ही, और अगली क्लास में हम जो अगले शासक मौर्य वंश के शासक बिंदुसार के बारे में पढ़ेंगे। तो एक बार पुनः सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत धन्यवाद।